नमस्ते दोस्तों, एशिया में बहुत सारे अध्वितिय प्राकृतिक धरोहर हैं, जो हमारे मन को आश्चर यच्कित कर देते हैं। इस वीडियो में हम लेकर आये हैं एशिया के शीर्ष 10 अध्वितिय प्राकृतिक धरोहर। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको जंगली जीवों, चमकदार जर्नों और प्राकृतिक सौंगर्ये से भरपूर वनस्पती मिलेगी। इस अध्वितिय समुदरी खाड़ी में आपको चमकदार न दिया, गुफाय और उच्छ चटाने देखने का मौका मिलेगा। नमबर आठ डेजर्ट नाशनल पार्क, चाइना यहाँ विस्तरित रेगिस्तान एक प्राकृतिक धरोहर है, जहाँ आपको लाल रंकी ढोलिया, गुफाय और तेज हवाओं का अनुभव मिलेगा। नमबर साथ, बोर के गोल्डन सैंड्स, फीलिपिन्स, जहाँ अध्वितिय अध्वी पस्मूह गहरे नीले समुद्र और सोने के रंकी वालुयों के लिए मशूर है। नमबर छेट, हिमालियन नाशनल पार्क, निपार्क, यह पार्क बरफीले परवतों, धास के मैदानों और वनस्पती के लिए प्रसिद्ध है। नमबर पांच, याकुशिमा फॉरेस्ट, जैपैंग, यह उद्ध्यान विविध फ्लोरा और फॉना, छोटे जरने और सुन्दर विहारों के लिए मशूर है। नमबर चार, बोरो बुदुर टेंपल, इंडोनेसिय यह विश्व धरोहर स्थल है, जहां आप भारतिय और बौध संस्कृती के एतिहासिक मंदिर और स्थूपों का दर्शन कर सकते हैं। नमबर तीन, ग्रीन तराई जंगल, भूटान, यह वनस्पती से भरे जंगल आपको अध्वितिय प्राकृतिक जीव जन्तू, नदियों और घने हरियाली से परिपून वातावर्ण का अनुभव कराता है। नमबर दो, जिवजय गौगाली, चाइना। यह जादूई प्राकृतिक खजाना अपनी जीवन तुर्की रंकी जीलों, जर्नों के धारों और हिमाच्छादित शिखरों के लिए मशूर है। जिवजय गौगाटी एक शान्ती पून और चित्रस्थली अनुभव प्रदान करती है, जो आपको अपनी सुन्दर्ता में मोहित कर देगी। और अंत में संख्या एक जांगजियाजी नाशनल फॉरस्ट पार्क, चाइना। यह असाधारन प्राकृतिक धरोहर उची बालुवा पीलर्स, हरी घास और जबरदस्थ अवतार हैलूजा माउंटेन के लिए प्रसिद्ध है, जो फिल्म अवतार को प्रेरित किया। तो यह थी हमारी एशिया में शीर्ष 10 अगवितिय प्राकृतिक धरोहरों की सूची। यदि आपको ये धरोहर देखने का अवसर मिलता है, तो यात्रा करने से पहले इन्हें अवश्य अपनी सूची में शामिल करें। धन्यवाद।